2030 अब तक का बहतरीन साल है वीडियो को आखर तक जरूर देखना क्यूंकि हमने आप सभी के लिए कुछ बड़े सर्प्राइज रखे हैं तो बिना किसी देरी के आईए इसमें डाइव लगाते हैं केस्टिलवेनिया नॉक्टर्न इन शोज में से एक है जिसका फैंस बेस सबरी से रतदार कर रहे हैं 2017 में पहली बार नशर होने के बाद से दुनिया भर में लाखो फैंस को अपनी तरफ आकिर्शत किया है मुझे पूरा यकीन है कि मुझे स्प्रोड के बारे में बात करने की ज़रूरत नहीं है है ना देखो मेरा मतलब है इससे सब कुछ खराब हो जाएगा मैं केवल इतना कह सकता हूँ कि अगर आपने इससे अभी तक नहीं देखा है खाने का ये सही समय है हाई का एक और एनिमी जिसका फैंस पे सबरी से इंतजार कर रहे है फैं कैसी नो बिजनिस में कुछ दौलत कमाने के लिए अपनी यात्रा पर निकल पड़ा इसने सोचा कि ये आसान होगा लेकिन उससे क्या पता था कि कुछ भयानक सा उसका इंतजार कर रहा है मोनो गतारी एक और एनिमी जो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा मैं जानता हूँ ये शो पहले से ही नशर हो रहा है और सब कुछ लेकिन मैं फिर भी इसे शामिल करना चाहूंगा सच पूछें तो पहला सीजन बहुत बड़ा था और मैं दूसरे सीजन का बेस सबरी से इंतजार कर रहा था जो हमें मिल गया हियोमो एक नचमान है जिसके जीवन का मकसद तुसुको मुगामी को उनकी अपनी दुनिया में वापस भेजना है अब ये तुसुको मुगामी क्या है ये शक्तिशाली मफ्लूक है जिनकी आजमाई पुरानी चीजों के अंदर रहती है हयोमा इनसे नफरत करते है क्योंके उन्होंने इसकी कोई खास चीज लूट ली है अनलाग मुझे पूरा यपिन है कि आप सभी सोचते हैं कि अमर होना बहुत दिल्चस्प है लेकिन इस एनमी का नाएक आपकी राय पूरी तरह बदल देगा एंडी एक ऐसा लड़का है जो बुर्यादी तोर पर अमर है अगर्चे वो मरना चाहता है फिर भी वो खुद को मार नहीं सकता इसके जीवन में ये सब चल रहा है इसकी मुलापात पूरी दुनिया की सबसे बदकिस्पत लड़की से होती है जो अपनी अजीव शमता के कारण अंजाने में उन लोग को मार जेती है जिन से वो प्यार करती है ये सबसे क्रेजियस चोड़ी की शुरुआत का प्रतीक है जिसे आपने एनिमी में कभी नहीं देखा होगा क्यूंके लड़की एंडी को वो मौद देना चाहती है जो वो चाहता है ट्रिग्यून स्टेमपेडे येस लिस्ट में शामिल होने वाला अगला एनिमी है हम सभी जानते हैं कि जब ओजी एनिमी का रीमेक बनता है तो उनका क्या होता है खेर उन में से ज्यादातर खराब CGI और हर चीज के कारण बरबाद हो जाते हैं लेकिन मुझे खुशी है कि ट्रिग्यून को वो उपचार नहीं मिला हेल्थ्स पैरडाइस ऐसा कोई नहीं है जिसने एस एनिमी के बारे में नहीं सुनाओ क्या ऐसा है और आप उनमें से एक हैं मुझे अफसोस है कि हम मजीद दोस्त नहीं रह सकते हेल्थ्स पैरडाइस साल की बहतरीन एनिमी के लिए एक बड़ा दावेदार है और कुछ लोग पहले ही इसे ये टाइटल एनिमी दे चुके हैं अब बात यह है कि मुझे ये शो बहुत पसंद है और मैं इसे खराब नहीं करना चाहता इसलिए बहतर होगा कि आप कुछ पॉपकॉर्ण्स ले लें और इसे खुद ही देखें अगर इस चो को अंडरेटिड करार किया जाता तो मैं एनिमी देखना ही बंद कर देता दुनिया में जहां आदम खोर राक्षस दुनिया भर में आसाथ घुंगते है मारू और क्रेकु नामी दो नौजवान सोरुग नामी जगा की तलाश में एक बचकाना सपने जैसा लगता है है ना और इसे ढूमने के लिए कुछ भी करेंगे अब तक की सबसे पसंदीदा एनिमी की कहानी में सेख है लकाची माच्सूशी की कहानी पेश करते हुए ये एनिमी इस साल नशर होने वाले फाइनल सीजन के साथ अपने एक्तताम पर पहुँच रहा है मुझे पूरा यकीन है कि मुझे इस एनिमी के फ्लॉट के बारे में बात करने की जरूरत नहीं है है ना अगर आपने इस शो को नहीं देखा है तो निस्चत रूप से आपको ये शो देखना चाहिए क्योंके आप बहुत कुछ मिस्स कर रहे हैं नियर ओटोमेटा मुझे पूरा यकीन है कि आपने इस शो के बारे में सुना होगा नियर ओटोमा ने स्प्रिंग 2023 में दुबारा नशर होने पर अपने लिए एक बहुत बड़ा नाम बनाया ये एनिमी और एंड्रोइड इंसानों की बनाय हुई दूसरी दुनिया की मशीनों की एक प्रॉक्सी जंके इर्दिव घूमता है दिल्चस्प है है ना साथ ही न देख रहा हुँ के वो बहुत सारे मशूर वीडियो गेम्स को एनिमी में कनवर्ट कर रहे हैं जो मेरी राय में काफी दिल्चस्प है ये एनिमी और वीडियो गेम इंड़स्ट्री दोनों की मदद करता है प्लीच थाउजन यर प्लग बॉक्प प्लीच अपनी वापसी के बाद सही शहर में चर्चे का विशे बना हुआ है और मेरे मन में रत्ती भर भी शक नहीं है कि ब्लीच नरूपु से आगे निकल जाएगा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताना किस एनिमी का इंतजार कर रहे है थैंक यू